इस वीडियो में बताने वाले हैं एक आपको वायरल हो रहा है बात, जो आपको यूपीआई ट्रांजैक्शन पर एक दशमलव एक परसेंट का सरचार्ज आपको देना होगा। तो आपको किस आदमी को ये चार्ज देना है और कितना जो कि ट्रांजैक्शन पर आपको ये चार्ज लागू किया जाएगा और कितना जो कि यूपीआई पर आपको लिमिट भी दिया जाएगा, सारा प्रक्रिया आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं कि किस आदमी को एक दशमलव एक परसेंट का चार्ज हर एक ट्रांजेक्शन पर आपको देना होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। यूपीआई भुगतान पर नहीं लगेगा शुल्क। दो हजार रुपये के यूपीआई मर्चेंट ट्रांजैक्शन पर देना होगा एक दशमलव एक जीरो परसेंट का इंटरचार्ज शुल्क। पच्चीस करोड़ से अधिक आदमी अभी फिलहाल यूपीआई का इस्तेमाल कर रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं कि जनवरी महीना में इतना करोड़ रुपए का ट्रांजैक्शन केवल यूपीआई से हुआ है। यहाँ पे national payment corporation of India के तरफ से बुधवार को साफ कर दिया गया है कि यूपीआई के माध्यम से जैसे आप पैसा ट्रांसफर करते हैं, जो दो हज़ार रुपये पर अधिक भी करते हैं तो आम ग्राहकों का कोई जो कि शुल्क आपको नहीं देना होगा, जिसमें आपको यूपीआई के भुगतान के पहले पूरी तरीका से शुल्क मुक्त है, अभी भी आपको मुक्त रखा गया है। जिस प्रकार ये आपको अफवाह फैलाया गया था जो आपको यूपीआई चार्ज हर एक जो कि 2000 के ऊपर के ट्रांजैक्शन पर देना होगा, ये आपको बिल्कुल फेक है। किसी प्रकार का यूपीआई का आप ट्रांजैक्शन करते हैं अपने बैंक अकाउंट से तो कोई चार्ज आपको नहीं देना होगा। मैं जो कि इस वीडियो का फेस कल ही बोल लिया था, लेकिन यहाँ पे मैं खुद ब खुद सारे जगह का ट्वीट भी मैंने चेक किया था, पेपर कटिंग का जिक्र उसमें बोला था लेकिन मैं कट कर दिया। पेपर कटिंग न्यूज में भी साफ करके आपको लिख दिया गया है कि कोई आपको शुल्क नहीं लगेगा, आप जो कि दो हज़ार से ऊपर भी ट्रांजेक्शन करते हैं। पहले भी आप फ्री ट्रांजैक्शन करते थे और आज भी आप फ्री ट्रांजैक्शन करेंगे, जितना मर्जी आप पहले यूपीआई से करते थे आप जो कि अभी भी उतना फ्री में ट्रांजैक्शन जो कि आप कर सकते हैं। फिलहाल अभी एक दशमलव एक प्रतिशत से शुल्क देना होगा। हाल में ही पीपीआई वॉलेट से जोड़कर भी आप यूपीआई के भुगतान जो कि आप कर सकते हैं। इसमें आपको रुपये क्रेडिट कार्ड से भी आप जोड़कर यूपीआई के मदद से जो पैसा ट्रांसफर कर सकते हैं, जिसमें से किसी प्रकार का कोई चार्ज आपको नहीं देना होगा। जिस प्रकार से पहले भी आप नॉर्मल तरीका से फोन से लेन देन आप करते थे, यूपीआई के मदद से आप करिए, किसी प्रकार का कोई चार्ज आपको नहीं देना होगा। और अफवाह के चक्कर में मत रहिए कि आपको दो हज़ार रुपया ज़्यादा ट्रांजेक्शन करिएगा तो आपको एक दशमलव एक परसेंट चार्ज जो कि सरकार लेगी, ये ऐसा जो कि बिल्कुल बात नहीं है। ये आपको फेक न्यूज था जो साफ साफ आपको इसमें बता भी दिया गया है। यूपीआई के ट्रांजेक्शन पर भुगतान पर आपको कोई जो कि चार्ज इसमें नहीं देना होगा। ये आपको एनपीसीआई के द्वारा भी ये बता दिया गया है, साफ साफ कह दिया गया है कि कोई चार्ज हम नहीं ले रहे हैं। यूपीआई आज भी फ्री है और कल भी फ्री था, जितना मर्जी आप लेन देन करते थे उतना जो कि लेन देन अपनी यूपीआई के मदद से जो कि आप कर सकते हैं। ये फिलहाल आपको एक अप्रैल से बताया जा रहा है कि आपको ये चार्ज जो कि एक दशमलव एक परसेंट का लगेगा। ये बिल्कुल फेक न्यूज है, जिसमें से कहीं पर भी अभी ये चार्ज देने की जरूरत नहीं है, क्योंकि यूपीआई का जिस प्रकार से सरकार द्वारा बढ़ावा दिया जा रहा है, फास्ट और सेफ जो कि अकाउंट ट्रांजैक्शन के लिए, लेकिन यहाँ पे किसी प्रकार का कोई भी आदमी को कोई यूपीआई चार्ज आपको नहीं देना होगा। तो यही था अपडेट जो बताने के बिल्कुल कोशिश किया हूं। और अभी भी इस वीडियो संबंधी किसी तरह का प्रश्न है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। और मैं हूं Raj Sharma, फिर मिलता हूं नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।